Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक स्पेशल candle wax reading लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और आजकल आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके पार्टनर आपसे कुछ कहना चाह रहे हैं, वो आपको अपनी लाइफ के बारे में कुछ बताना चाह रहे हैं, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर आपको क्या बताना चाहते हैं। आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट करेगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। और आज की रीडिंग को सिर्फ हम कैंडल वैक्स से चेक नहीं करेंगे, आज की रीडिंग को हम क्रॉस चेक करेंगे टैरो रीडिंग से भी। सो, जब तक मैं कैंडल को लिट करती हूँ आप अपने पार्टनर के नाम के ऊपर फोकस कीजिए और मैं आपको बताऊंगी कि आपके पार्टनर की क्या सिचुएशन है और वो आपको क्या बताना चाहते हैं। एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी, आप में से बहुत सारे लोगों को शायद पता नहीं है, मेरा एक दूसरा चैनल भी है Soul Divine Journey tarot, ठीक है। उस चैनल पर मैंने एक वीडियो डाली है कि सावन के महीने को लेकर जो भी आपके दिमाग में क्वेश्चंस होते हैं उसके रिगार्ड में, उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए। जिन्हें चैनल का नाम नहीं पता है वो मैं बता देती हूँ, Soul Divine Journey tarot. और आप मेरी कम्युनिटी टैब पर जाकर भी देख सकते हैं, मैंने वहाँ पर पोस्ट किया है चैनल का लिंक, ठीक है। तो वो वीडियो भी ज़रूर देख लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेशन है उस वीडियो में कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। सो, बात करते हैं आपके पार्टनर आपको क्या बताना चाहते हैं। देखिए, आपके पार्टनर की इंटेंशन आपको लेकर बहुत ज़्यादा प्योर है। उन्होंने जो आपको हर्ट किया वो भी इंटेंशनली उन्होंने आपको हर्ट नहीं किया है, ये वो आपको बताना चाहते हैं। आपके पार्टनर अपनी लाइफ में कभी इमेजिन ही नहीं कर सकते थे कि आप दोनों के बीच में इस तरह की सिचुएशन कभी क्रिएट भी होगी। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि आप दोनों एक ऐसे पड़ाव पर आकर स्टक हो जाएंगे जहां पर एक दूसरे के साथ बात करके भी चीज़ों को आप लोग क्लियर ना कर पाएं, ठीक है। तो ये जो सब कुछ आप दोनों के बीच में हुआ है वो आपके पार्टनर ने इंटेंशनली तो बिल्कुल भी नहीं किया है, ये चीज़ वो आपको बताना चाहते हैं।
जो कुछ भी वो आपके साथ कर चुके हैं वैसा ऑलमोस्ट पेन उन्हें अपनी लाइफ में भी मिल रहा है और उन्हें ये बात समझ आ रही है कि उनका कर्मा उन तक वापस आ रहा है। ये वो आपको बताना चाहते हैं। आप ये मत सोचिए कि आपके पार्टनर आपको हर्ट करके अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। आपके पार्टनर को आपकी वाइब्रेशन से कभी-कभी ये चीज़ महसूस होती है कि आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को आपके बिना जीवन जीने में मज़ा आ रहा है, लेकिन ये सच नहीं है। आपके पार्टनर अपनी लाइफ में आपको स्ट्रेंथ मानते हैं। आप ही उनकी स्ट्रेंथ है, आपका प्यार ही उनकी स्ट्रेंथ है। अदरवाइज वो अपनी लाइफ में कब के ख़त्म हो चुके होते अगर वो आपके प्यार के सहारे आगे ना बढ़ रहे होते। उन्हें आपके प्यार से पॉजिटिविटी मिल रही है, स्ट्रेंथ मिल रही है। वो ये बात आपको बताना चाहते हैं। तो अपने पार्टनर को लेकर जो भी नेगेटिव चीज़ें आप बोलते हैं या यूनिवर्स की तरफ को प्रोजेक्ट करते हैं, उसे प्रोजेक्ट करना बंद कीजिए, क्योंकि आपके पार्टनर को इस बात का पता है कि आप अपने पार्टनर को जज कर रहे हैं और आपके पार्टनर को लेकर जो आपकी परसेप्शन है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव बन गई है। और क्यों ना बने, उन्हें भी ये बात पता है कि क्यों ना बने, क्योंकि आप हमेशा से लॉयल्टी के साथ इस रिलेशनशिप को निभाते आए और जब इस रिलेशनशिप में सबसे बड़ा चैलेंज आया तो आपके पार्टनर ने आपके साथ वो चीज़ें डिस्कस करनी ज़रूरी ही नहीं समझी। तो अब आपके पार्टनर का ये चेहरा असली है कि जो चेहरा उन्होंने आपको दिखाया वो असली था, इस चीज़ में तो डेफिनेटली आपको कंफ्यूजन होनी ही थी। लेकिन आपके पार्टनर जेंटली इस रिलेशनशिप को बेहतर बनाना चाहते हैं। आपके पार्टनर से आपकी ये जो हार्श वर्डिंग्स हैं वो बर्दाश्त नहीं होंगी। नो डाउट उन्होंने जो आपके साथ किया वो बहुत ज़्यादा रूड था, लेकिन वो आपको ये कहना चाहते हैं कि उनसे आपका ये रूप नहीं देखा जा रहा है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे इस चीज़ को। आप जिस तरह से पहले उनके साथ जेंटल थे, आप हर एक तरह से इस रिलेशनशिप को नर्चर करना चाहते थे, आपको वो उसी रूप में देखना चाहते हैं। आपके पार्टनर आपको ये कहना चाहते हैं कि उन्हें ना इस बात की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं है कि आप उनकी बात को सुनेंगे भी, समझना तो बहुत दूर की बात, आप उनकी बातों को सुनेंगे भी नहीं। जो कुछ उनकी लाइफ के अंदर हो रहा है वो अगर आपके सामने कहना शुरू कर देना तो आप ये सोचेंगे कि आपके पार्टनर बहाना बना रहे हैं, आपके पार्टनर आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं और आपके पार्टनर ना आपके सामने अपनी और इमेज खराब नहीं करना चाहते, इसलिए वो आपके साथ कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश नहीं करते हैं।
उन्हें एप्रीहेंशन की एनर्जीज परेशान करती हैं। वो पहले से ही दिमाग में सोच लेते हैं कि आप उनके बारे में क्या सोचेंगे। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपको इस रिश्ते का सच नहीं पता है, जो कुछ भी इस रिश्ते में हुआ है आप सच्चाई को नहीं जानते हैं और बिना सच्चाई को जाने आप अपने इस रिश्ते का फैसला करते चले जा रहे हैं, आप अपने पार्टनर को जज करते चले जा रहे हैं। इससे आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। आप ये समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि आपके पार्टनर के पास उस पॉइंट पर कोई चॉइस नहीं थी। वो जिस रास्ते पर चल पड़े वो अपनी चॉइस के साथ नहीं गए थे, उन्हें उस रास्ते पर चलना था, वो उनकी मजबूरी बन गई थी। आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया गया है, या तो उनकी फैमिली की तरफ से या सोसाइटी की तरफ से, या उनकी कोई इमोशनल ब्लैकमेलिंग हुई है जिसकी वजह से उन्होंने वो चॉइस बनाई। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि वो जब ये सारी बातें आपके सामने रखेंगे भी तो आप उनके ऊपर यकीन नहीं करेंगे और वहीं से ही उनकी स्ट्रेंथ टूटनी शुरू हो जाएगी। तो पहले आपके पार्टनर को अपने स्टेटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए सबूत इकट्ठे करने की ज़रूरत है, ये वो बात समझते हैं, क्योंकि अब आप उनके साथ इमोशनली नहीं चलने वाले हैं, आप उनके साथ प्रैक्टिकली चलेंगे। इसलिए आपके पार्टनर का जो एक्सप्रेशन है आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर, वो ऑलमोस्ट ज़ीरो हो गया है। वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। आप ये कहते हैं ना कि जब भी हम अपने पार्टनर को कॉल करते हैं या मैसेज करते हैं तो हमारे पार्टनर हमें ब्लॉक कर देते हैं, उसका मेन कारण ही ये है कि आपके पार्टनर अब अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। आपके पार्टनर की इंट्यूशन उन्हें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती है कि वो आपसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन करें, और आपके पार्टनर ना अपने फियर और इंट्यूशन की आवाज़ में फ़र्क नहीं कर पा रहे हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आपके पार्टनर की कि वो डर गए हैं या उनकी इंट्यूशन उन्हें गाइडेंस दे रही है। इन दोनों चीज़ों में फ़र्क कर पाना आपके पार्टनर के लिए इस पॉइंट पर मुमकिन नहीं है। लेकिन जब से वो आपसे दूर हुए हैं, इतनी अवेकनिंग आपके पार्टनर को ज़रूर हो गई है कि आप उनकी लाइफ का ना सबसे बड़ा गिफ्ट है जो ईश्वर ने उन्हें दिया और वो संभाल नहीं पाए। ये जिस रास्ते पर आपका रिश्ता चल रहा है वो रास्ता कोई उतना आसान नहीं है। ये भी आपके पार्टनर आपको समझाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि इस रास्ते पर चलने के लिए आप दोनों को बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। इतनी आसानी से आप दोनों एक दूसरे की जिंदगी में वापस नहीं आ पाएंगे, इस बात का एहसास आपके पार्टनर को हो रहा है।
आपके पार्टनर को ये भी पता है कि इस रिलेशनशिप में जो सबसे बड़ी कमी है वो है बैलेंस की कमी। आपका ये रिलेशनशिप अब बैलेंस नहीं रहा, ना इमोशंस और एक्शंस में बैलेंस बैठ पा रहा है, ना एक दूसरे को समझने में बैलेंस बैठ पा रहा है। तो वो बैलेंस आप दोनों को ही एस्टैब्लिश करना होगा। ये बात आपके पार्टनर भी समझ पा रहे हैं और वो ये बात आपको बताना चाहते हैं। जो चीज़ें वो अपनी लाइफ में देख रहे हैं उससे उन्हें यही बात समझ आई है जो वो आपसे क्लियरली कह रहे हैं। आपके पार्टनर आपको ये भी कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि उनके प्यार में कोई कमी नहीं है, वो आज भी आपसे उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितनी पहले किया करते थे, पर आपको अब उनके ऊपर फेथ नहीं है। अपना फेथ एक बार रीडेवलप करने की कोशिश कीजिए, शायद जो इतनी टफ सिचुएशन है आप दोनों के बीच में वो सिचुएशन सही हो जाए। नेगेटिव परसेप्शन जो आपकी बनी है अपने पार्टनर को लेकर वो बनना जायज़ है, ये बात आपके पार्टनर को समझ आ रही है। लेकिन आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि जब तक आप इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में जो भी नेगेटिव थॉट प्रोसेस है आपका, आप उसको रिलीज नहीं करेंगे, इस रिलेशनशिप में कभी भी स्टेबिलिटी फॉर्म नहीं हो पाएगी। तो जो कुछ पास्ट में हुआ, अगर आप उस पास्ट की एनर्जीज को छोड़ेंगे ही नहीं, आपके पार्टनर ये नहीं कह रहे हैं कि आप उन चीज़ों को भूल जाइए कि आपके पार्टनर ने कभी ऐसा किया भी था। आपके पार्टनर उस सभी चीज़ों की आपको जस्टिफिकेशन देना चाहते हैं, लेकिन एट प्रेजेंट अगर आप उन्हीं चीज़ों में अपने आप को उलझा कर रखेंगे तो आप इस रिश्ते के लिए अपना माइंडसेट क्लियर नहीं कर पाएंगे। आपके पार्टनर आपको हग करना चाहते हैं, आपकी बाहों में अपना सिर रख कर रोना चाहते हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि उनकी लाइफ में एक स्टेबिलिटी जो होती है ना, मतलब अपनी लाइफ में इंसान क्या चाहता है, एक अच्छी फैमिली, एक ऐसा पार्टनर जो उसे समझ पाए, वो सिर्फ आपके साथ ही अचीव हो सकता है। आपके पार्टनर बहुत समझदारी से अब इस रिलेशनशिप को लेकर फैसले बनाना चाहते हैं, लेकिन जब तक ये जजमेंट का दौर खत्म नहीं होगा वो फैसले वो नहीं बना पाएंगे। जब तक आप अपने पार्टनर को इसी तरीके से जज करते रहेंगे ये फैसले वो नहीं बना पाएंगे। आपके पार्टनर को आपके साथ आपकी मासूमियत की ज़रूरत है। अब आप ये कहेंगे कि हाँ मैम, हम दोबारा से मासूम बन जाएं और हमारे पार्टनर हमारे साथ धोखा करके फिर हमें अकेला छोड़कर चले जाएं, ऐसा नहीं है। आपके पार्टनर आपके इस प्रैक्टिकल नेचर को नहीं समझ पाएंगे, उन्हें नहीं पता होगा कि आपके इस प्रैक्टिकल नेचर की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्योंकि आपके पार्टनर ने आपको हमेशा इमोशनल ही देखा है।
आप प्रैक्टिकली अपने पार्टनर को किस तरह से जज करने वाले हैं वो चीज़ आपके पार्टनर को नहीं पता है, तो इसलिए वो ये चाहते हैं कि जिस तरह की आपकी एनर्जीज पहले थी ना, उसी तरीके की एनर्जीज आप में आप आ जाएं। आपके पार्टनर आपको धोखा देकर नहीं जा रहे हैं, आपके पार्टनर ने इस रिलेशनशिप को सरेंडर नहीं किया है, आपके पार्टनर अब भी इस रिलेशनशिप के लिए काम करना चाहते हैं और आप भी इस रिलेशनशिप पर खुद को सरेंडर मत कीजिए कि जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि आपके पार्टनर को इस बात का एहसास हो रहा है कि आने वाले वक्त में सिचुएशंस और ज़्यादा खराब हो जाएंगी। आपके पार्टनर को इस बात का भी एहसास है कि जब से वो आपसे दूर हुए हैं तब से सिचुएशन उनकी लाइफ में और ज़्यादा खराब हो गई है। आप दोनों का जो कनेक्शन है वो पास्ट लाइफ कनेक्शन है और इस चीज़ के लिए वो ईश्वर को धन्यवाद भी देते हैं। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को बेहतर बनाकर आप दोनों का जो ये रिश्ता है वो लोगों के सामने एक एग्जाम्पल के रूप में लेकर आना चाहते हैं। आपके पार्टनर आपकी तरफ एक अलग सी अट्रैक्शन महसूस करते हैं और ये कोई फिजिकल अट्रैक्शन नहीं है। आपके ऑरा की तरफ आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप ही एक ऐसे पर्सन हैं उनकी लाइफ के अंदर जो उन्हें इस दर्द से मुक्ति दे सकते हैं और वही एक ऐसे इंसान है आपकी लाइफ के अंदर जिस दर्द से आप गुजर रहे हैं ना, उससे वही आपको मुक्ति दे सकते हैं। वो आपके साथ इस रिलेशनशिप को बेहतर बनाना चाहते हैं, वो इस रिलेशनशिप की एक नई शुरुआत आपके साथ करना चाहते हैं। आप दोनों के इस रिलेशनशिप में एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई या एक ऐसा ट्रांजिशन फेज आया जहां पर आप उसी सिचुएशन पर खड़े रह गए और आपके पार्टनर की एक नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन हो गई। इस बदलाव को ओवरकम करने की ज़रूरत है, ऐसा आपके पार्टनर को महसूस होता है। ये जो चेंज आया ना आपके रिलेशनशिप में, ये एक पॉजिटिव चेंज नहीं था, ये एक नेगेटिव चेंज था और इसे समझते समझते आप दोनों ने बहुत ज़्यादा वक्त खराब कर दिया है। आपके पार्टनर का भी ये सपना है कि वो आपके साथ एक स्टेबल रिलेशनशिप बनाए और वो ये भी जानते हैं कि आपका सपना भी यही है। आपके जो पार्टनर है उनका ऐसा मानना है कि आप दोनों की एनर्जीज अगर मिल जाए ना, तो चाहे जितनी मर्जी डिफिकल्ट सिचुएशन हो, आप दोनों इस सिचुएशन को ओवरकम कर सकते हैं। आपके पार्टनर आपको ये भी बताना चाहते हैं कि उन्होंने भी अपने डर से बहुत देर तक भागने की कोशिश की है, लेकिन अब वो वक्त आ गया है जब इस डर को फेस करना होगा। इस डर से भागकर आप दोनों को कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इस रिलेशनशिप में एक नई वाइटलिटी भरने के लिए अपनी विजन को चेंज करना होगा, एक नई विजन के साथ अपने इस रिलेशनशिप को और ज़्यादा बेहतर बनाना होगा।
आप दोनों का जो ये रिलेशनशिप है ये बहुत ज़्यादा प्योर है और प्योरिटी के साथ ही शुरू हुआ था। इसमें ये जो मेस क्रिएट हुआ है वो आपके पार्टनर की बाउंड्रीज की वजह से हुआ है। आपके पार्टनर के इर्द गिर्द आज भी कुछ ऐसी बाउंड्रीज हैं जिन्हें ओवरकम आपके पार्टनर नहीं कर पा रहे हैं। आप दोनों के बीच में जो ये जंग छिड़ गई है ना कि कौन गलत है कौन सही है, आपके पार्टनर इस जंग को खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि एक की हार का मतलब ये होगा कि ये रिश्ता ही हार गया। आप दोनों को ही जीतना होगा, ये आपके पार्टनर सोचते हैं और आपको भी बताना चाहते हैं। आपके पार्टनर ने अभी इस रिलेशनशिप पर गिव अप नहीं किया है। उन्हें उम्मीद है कि इस अंधकार में भी कोई उम्मीद की किरण अभी बाकी है, चीज़ें ठीक हो सकती हैं। इस रिलेशनशिप को बेहतर बनाने के लिए आप दोनों को इस रिलेशनशिप को हील करने की ज़रूरत है। इस रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसे ओवरकम करने की ज़रूरत है और उन्हें जड़ से मिटाने की ज़रूरत है। ये आपके पार्टनर आपको बताना चाहते हैं। इस बात का एहसास आपके पार्टनर को भी हो गया है, क्योंकि आपके पार्टनर को कुछ ऐसे सपने आते हैं जिससे आपके पार्टनर को गाइडेंस मिल रही है कि इस रिलेशनशिप में रीयूनियन तो पॉसिबल है, लेकिन वो रीयूनियन तभी होगा जब आप दोनों सेम एनर्जीज में आ जाएंगे। आपके पार्टनर को आप समझ पाएंगे, आपके पार्टनर आपको समझ पाएंगे और आप दोनों का जो ये प्यार है ना, ये बहुत ही डीप है। आप दोनों एक दूसरे के बिना अपनी लाइफ में कभी हार्मनी अचीव नहीं कर सकते हैं। ये बात आपके पार्टनर को पता है। आप चाहे जितना मर्जी कह लें कि आप अपने पार्टनर के बिना खुश हैं, लेकिन आप उनके बिना खुश नहीं हैं। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। इस रिलेशनशिप में और तबाही उनसे बर्दाश्त नहीं होगी, ठीक है। और आपके पार्टनर आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि आपको और उनको पहले एफर्ट्स लगाने चाहिए, उसके बाद डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि पहले डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार करते करते उन्होंने बहुत वक्त अपने हाथ से गंवा दिया है। आपके पार्टनर इनोसेंट हैं, उन्होंने आपको धोखा नहीं दिया है, उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब इस रिलेशनशिप में थोड़ा सा पेशेंस रखकर सही डायरेक्शन में सही एफर्ट्स लगाने का वक्त आ गया है। वो ये चीज़ आपको बताना चाहते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर तो आपके पार्टनर को भी बहुत ज़्यादा सिचुएशन के रिगार्ड में क्लैरिटी मिल गई है, ऐसा नज़र आ रहा है। आपके जो पार्टनर हैं वो अपनी लाइफ में इस रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और चीज़ों को बेहतर बनाने की कोशिश अपने एंड पर करना चाहते हैं, ठीक है। सो ये तो आपके पार्टनर की फीलिंग्स थी, हमने कैंडल वैक्स से चेक कर ली हैं। लेकिन एक चीज़ तो यहाँ पर कॉमन है, जो चीज़ मैं आपको बताती भी हूँ कि आपके पार्टनर को ये चीज़ समझ आ रही है कि कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ बाउंड्रीज हैं। अब आप ये सोचेंगे कि आपके पार्टनर ये बाउंड्रीज को अपने आप कवर कर लेंगे, तो यहाँ पर उनकी एनर्जीज में भी ये चीज़ नहीं निकल कर आई है। उन्होंने आपका साथ एक्सपेक्ट किया है। तो साथ देने का मतलब ये नहीं है कि आपके साथ वो कनेक्शन बनाना शुरू कर देंगे, साथ उन्हें आपका एनर्जीज की टर्म्स में चाहिए। तो अपने रिलेशनशिप के लिए आपको एक रीडिंग बुक करनी चाहिए। रीडिंग में आप जानने की कोशिश कीजिए कि आपके इस रिलेशनशिप में क्या लिमिटेशंस हैं, क्यों आपके पार्टनर इतना ज़्यादा अपनी लाइफ में बाउंडेड फील कर रहे हैं, क्या आपके पार्टनर उन बाउंड्रीज को ओवरकम कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, तो आप उनकी मदद किस तरह से कर सकते हैं। अकॉर्डिंगली आपको अपने रिश्ते के लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू करनी चाहिए, ठीक है। सो, अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप मेरी कम्युनिटी टैब पर जाकर चेक कर सकते हैं। बट आप मुझे डायरेक्ट कॉल नहीं करेंगे, कॉल पिक कर पाना पॉसिबल नहीं होता। आप मुझे WhatsApp पर मैसेज कीजिए, आप मुझे मेल ड्रॉप कीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। आइए अब हम जानते हैं कि आपके पार्टनर की तरफ से मैसेजेस क्या है। I left you before you leave me. आपके पार्टनर को ये इस बात का एहसास हो रहा था कि सिचुएशन कुछ इस तरह की क्रिएट होगी जहां पर आपके पार्टनर आपकी नज़रों में गिर जाएंगे, तो उन्होंने एक सेफ रास्ता अपनाया कि उन्होंने आपको पहले ही छोड़ दिया कि आप उन्हें छोड़ने की कोशिश करें। I want to fall in love with you again and again. आपके पार्टनर आप ही के साथ अपनी लव लाइफ को फॉर्म करना चाहते हैं, वो बार बार आप ही से प्यार करना चाहते हैं। Thank you for your stand in my favour. आपके पार्टनर को इस बात की समझ है कि चाहे हालात जितने भी टफ क्यों ना हो, आपने हमेशा उनका स्टैंड लिया और इस चीज़ के लिए वो आपको thank you कहना चाहते हैं। I apologise for whatever wrong I did for you. आपके पार्टनर आपको हर उस चीज़ के लिए सॉरी कहना चाहते हैं जिसकी वजह से आपको हर्ट फील हुआ। वो मानते हैं कि उन्होंने आपके साथ बहुत गलत किया, लेकिन उनके पास कोई चॉइस नहीं थी। You are the most precious gift of God for me. आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन है कि आप उनके लिए सबसे अनमोल तोहफा हैं। I feel we are made for each other. आपके पार्टनर को ये फील होता है कि आप दोनों सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे के लिए बने हैं। The next is I wanted to teach you a lesson. आपके पार्टनर ये आपकी फीलिंग बता रहे हैं कि आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर आपको कोई सबक सिखाने आपकी लाइफ में आए थे। ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पार्टनर आपसे प्यार करते थे, करते हैं और करते रहेंगे। Let's make love together. आपके पार्टनर आपके साथ अपनी फिजिकल इंटीमेसी भी बढ़ाना चाहते हैं, अपनी फैमिली बनाना चाहते हैं। I am not over you. आपके पार्टनर आपको भूले नहीं हैं। अगर आपको लगता है कि आपके पार्टनर ने आपको भुला दिया है तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। Come back in my life. आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि प्लीज़ आप उनकी लाइफ में वापस आ जाइए, आपके बिना उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा अधूरी है।
Okay, so I hope आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching. See you soon.